हाय।
ये जिंदा है। इशिका देखो ये जिंदा है।
यार लास्ट video के बाद थोड़ा टाइम तो लगना था, जेल से बेल मिलने में टाइम लगता है। इस चैनल के बहुत सारे पर्पस में से कुछ ये है कि मुझे लोगों के बीच जो बहुत सारे सुपरस्टिशंस फैले हुए हैं, जो बिना सर पैर की बात है, उन्हें हटाना है। फिर मुझे ध्यान आया कि लोग अपने लीडर्स को फॉलो करते हैं और फिर मुझे हमारे लीडर्स के कुछ स्टेटमेंट्स याद आए, तो मैंने सोचा पहले इन्हें call out करते हैं।
गौमूत्र जो है, मैं कैंसर की पेशेंट, मैंने गौमूत्र से और पंचगव्य से बनी औषधियों से अपने को ठीक किया, अपना कैंसर ठीक किया है।
एक बार तो थोड़ा सा सुगंधी सी आती है।
पहले बताते ना यार, यहाँ पे लोग इतने सारे कीमोथेरेपी ले लेके गंजे हुए जा रहे हैं। देखो तुम गौमूत्र पियो या उससे फेस वॉश करो, हमसे मतलब नहीं है, लेकिन अपनी ये फैंटेसीज अपने घर में पूरी करो। लोगों के दिमाग में ऑलरेडी बहुत कचरा है, और एडअप मत करो।
पर जैसे हम इसके, इनके ऊपर ऐसे ऐसा हाथ घुमाते हैं, उल्टे क्रम में हाथ घुमाते हैं तो हमारा बीपी ठीक होता है। ये अमृत है, ये साइंटिफिक है।
ये किसने बताया आपको?
मैं एक तरीका बताता हूँ, वैसे हाथ फेरने से ना ब्लड प्रेशर बढ़ता है।
देशी गाय का गौमूत्र अर्क अगर हम लेते हैं तो उससे हमारे फेफड़ों का जो इन्फेक्शन है वो दूर होता है।
यार काश मैं गाय होता, ढाई सौ रुपये लीटर मूत बिक रहा होता मेरा, मेरे गोबर को लोग बदन पे लगा रहे होते, मैं बाथरूम करने जाता तो लोग लोटा पकड़ के खड़े रहते ऐसे। और
कोई हो जो बोले साला हमको लोटा भी नहीं चाहिए।
गाय कितनी ज़्यादा वर्सेटाइल जानवर है यार, दूध से लेके मूत दे रही है, कैंसर से लेके कोरोना ठीक कर रही है, और तुम्हें वोट से लेके मौत भी मिल सकती गाय के नाम पर।
एलोपैथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है, लाखों लोगों की मौत एलोपैथी की दवा खाने से हुई है। जितने लोगों की मौत हॉस्पिटल न जाने के कारण से हुई, ऑक्सीजन न मिलने के कारण से हुई है, उससे ज्यादा लोगों की मौत ऑक्सीजन के बावजूद हुई है, दवा एलोपैथी की दवा मिलने के बावजूद हुई है।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
यार कौन कहता है आयुर्वेद के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते? ये आदमी उसका जीता जागता प्रमाण है। बुढ़ापे में सठियाता है ना आदमी, ये उसका प्राइम एग्जाम्पल है। प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं है कि आप एलोपैथी की बेइज्जती की है, प्रॉब्लम यह है कि आप करोड़ों लोग फॉलो करते हैं। बाबा के शिष्य आएंगे वो अपनी जड़ी बूटी लेके।
अब येलो तो मेरा यूरिन भी है, क्या करूं, सुनार के पास लेके चले जाऊं? भैया देख लो इससे एक आध अंगूठी बन जाए अगर तो।
मैंने कहा मैं I am not a person की जो इन सारे विज्ञान को जानता हूं, लेकिन मैंने कहा इतने क्लाउड है, बारिश हो रही है, तो एक बेनिफिट है कि हम राडार से बच सकते हैं।
कुछ भी, कुछ भी।
ये हैं भारत के कुख्यात साइंटिस्ट, पूर्व CM, present PM, professor Narendra Modi. वो कुछ लोग होते हैं ना, पता नहीं है पर बोलना है, ये वही है।
If she delivers twins, one male and one female, one breast will ooze certain type of milk, another breast will ooze another kind of milk.
देखो Sadhguru के डायमेंशन में ऐसा हो सकता है कि किसी को ट्रिपलेट हुए तो एक और ब्रेस्ट निकल आया, उसमें से अलग टाइप का मिल्क निकल रहा है। Sadhguru से एक बार शिवजी ने आके कह दिया है,
थोड़ा हमारे लिए भी छोड़ दो बस।
हम गणेश जी की पूजा करते हैं, कोई तो प्लास्टिक सर्जन होगा उस जमाने में जिसने मनुष्य के शरीर पर हाथी का सर रख करके प्लास्टिक सर्जरी की प्रारंभ किया होगा।
एक तो आप हमारे शिव जी को प्लास्टिक सर्जन बोले, दूसरा आप चमत्कार को विज्ञान बोले। हमारे भगवान कैपेबल हैं एक हाथी का सर अपने बेटे पे लगाने में, ठीक है? अपना विज्ञान अपने पास रखो।
A square plus B square करें, A plus B into square into bracket square करें तो A plus B into bracket square करें तो, तो रिजल्ट आता है A square plus two A B plus B square.
मेरे देश के प्रधानमंत्री है, क्या बोलूँ मैं? तुमसे पूछा था किसी ने? नहीं, तुमसे पूछा था? खुद के साथ पूरे देश की बेइज्जती कराए। देखो जाहिल होना बुरा नहीं है, लेकिन ढोल ताशे पीट के पूरी दुनिया को बताना कि मैं जाहिल हूँ, ये बुरा है।
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
ये देश वो देश है जिसमें महाभारत में संजय ने बैठ के धृतराष्ट्र को युद्ध में क्या हो रहा था बोल रहा था। तो इसका मतलब क्या है? टेक्नोलॉजी था, इंटरनेट था।
ब्रह्मास्त्र में एटॉमिक बॉम्ब था, नारद मुनि टेलीपोर्ट करते थे, पुष्पक विमान पहला एरोप्लेन था।
कंट्रोल, कंट्रोल उदय।
उसने किसी बंदर को आदमी बनते हुए देखा हो, ये कहीं पर नहीं लिखा गया। ये डार्विन ने इस प्रकार की जो थ्योरी दी है वो वैज्ञानिक रूप से भी गलत है और इसलिए स्कूल और कॉलेजों के अंदर इसको बदल करने की जरूरत है। जब से धरती पर आदमी आया है, शुरू से ही आदमी है और आदमी ही रहेगा।
वो
वो क्या करता है रे तेरी तो।
इंसान के पूर्वज बंदर थे, ये बात आप गधों को नहीं समझा सकते।
और ज्योतिष का तो श्रीमान लाखों वर्ष पहले और लाखों वर्ष आगे की गणना करने वाला विज्ञान तो ज्योतिष के सामने बौना है।
यजमान जब दो बार कोविड की वेव आई या अर्थक्वेक आता है या टेररिस्ट अटैक होता है, तब कहाँ जाती है आपकी ज्योतिष विद्या? तब कहाँ जाती है एस्ट्रोलॉजी? एस्ट्रोलॉजी चलती है द बार्नम इफेक्ट पर। कुछ बार्नम स्टेटमेंट्स होते हैं जो कि बहुत ही जनरल और वेग होते हैं, जो ऑलमोस्ट सबके लिए एप्लीकेबल होते हैं, लेकिन जब आप किसी को बोलते हो तो उसको लगता है कि ये उसके ज़िंदगी की कहानी है। ये होता है बार्नम इफेक्ट। एस्ट्रोलॉजी को लेकर ना एक एक्सपेरिमेंट करना, बारह दिन तक डेली अपना ज़ोडिएक साइन चेंज करना खुद से, मन से, मर्जी से, और डेली अपना हॉरोस्कोप पढ़ना। तुम्हें डेली लगेगा कि ये मेरी बारे में लिखा है, ये मेरी कहानी है। वो जो तुम पढ़ रहे हो वो है बार्नम स्टेटमेंट्स, और जो तुम फील कर रहे हो वो है बार्नम इफेक्ट।
कि कर्ण का जो जन्म हुआ था वो स्टेम सेल का साइंस था, टेक्नोलॉजी थी।
मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दें आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दें, मैं इस दुनिया से छुट्टी चाहता हूं। आप।
ये नया भारत है, बकवास बातें भी करेगा और उस पर गर्व भी करेगा। ये वो कंट्रीज़ है जो साइंटिफिक चीज़ें कर रही हैं, ये वो कंट्रीज़ है जो क्लेम कर रही है कि उनके एंसेस्टर्स ने विज्ञान किया था।
तो आप एटॉमिक रेडिएशन से बच सकते हैं।
गाय का गोबर लीप ले तो रेडिएशन से बच सकते हैं।
जी हाँ,
ओके।
ये वैज्ञानिक सत्य है, ये नासा का रिसर्च है, मैं बता रहा हूं, आप गूगल पे देख लीजिए।
अभी कुछ लोग लिपटे पड़े थे ना गोबर में कोविड से बचने के लिए, क्यों नहीं करेंगे लोग ऐसी हरकतें जब उनके लीडर्स ऐसे स्टेटमेंट पास ऑन करेंगे तो।
जिस तरह से पशुओं में गाय एकमात्र ऐसा पशु है जो ऑक्सीजन लेता है और जो छोड़ता है वो भी ऑक्सीजन है।
इस इंसान के एनल और ओरल दोनों होल से शिट निकल रही है। हम ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए भटक रहे थे, पहले पता होता तो एक एक गाय को बांध देते हॉस्पिटल में हर एक बेड के साथ।
वैसे ही ये क्लाइमेट चेंज नहीं हुआ है, हम चेंज हो गए हैं।
नहीं, हम चेंज तो हो गए हैं, दिमाग घुटनों में आ गया है और उस दिमाग में भी भूसा भर गया है। चाचा, इंसान और पोकेमॉन में फ़र्क होता है, ऐसे नहीं होता एवोल्यूशन। चलो एवोल्यूशन में तो मानते हैं कम से कम, ये ग्रेटा थनबर्ग के सामने मत बोल देना, ये वो उम्र का लिहाज नहीं करेगी। ये है हमारे लीडर्स, हमारे politicians, और ये है इनका विज्ञान। खैर, हम ही ने लीडर बनाए हैं ना, हम ही को भुगतना पड़ेगा। ये video अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जो ठीक लगे वो करो और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करो। सो, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय। यूट्यूब पे video कैसे बंद करते हैं? हाँ। ओ, भैंस की आँख।